नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल पीएस कोचिंग सेंटर में दोस्तों यदि आप एक CAC भेली हैं और थाप कमन सर्विस सेंटर संचालक हैं तो आपके लिए एक सर्टिफिकेट प्राप्त करना अतिया आवसक है या सभी CAC भेली के लिए मेंडेटरी कर्ट दिया गया है और आप इसे आवसक समझते हुए इस सर्टिफिकेट के लिए जरूर अप्लाई करें और इस परिक्षा को पास करके इस सर्टिफिकेट को अपने CAC सेंटर पे लगा दें तो आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि कौन सा सर्टिफिकेट है जो सभी इली के लिए और इवार्ट कर दिये गया है क्योंकि जब भी जाच किया जाएगा आपके सेंटर का तो यह सर्टिफिकेट जरूर मांगा जाएगा चले वीडियो को सुरूर करते हैं जान लेते हैं लगे से पहले यदि आपने चैनल पर नहें हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि यहां से CAC के पल पल की खबरे मिलती रहती है तासर जो भी सरकार योजना होता है उसके बारे में सबसे पहले आपको जनकारे मिलता है चले वीडियो को सुरूर करते हैं और जान लेते कौन सा सड़ी ठीकिट है जो सवी ठीयले के लिए अनिवार्स है और इसे आवसक समझें दोस्तो इस सठीकिट के बारे में जानने के लिए आप मेरे टेलिग्राम चैनल पर आजाएंगे और टेलिग्राम चैनल पर आने के बाद टेलिग्राम में टाइप करेंगे पीएस कोचिंग सेंटर तो आप मेरे चैनल पर आजाएंगे इससे आप लोग बीना किसी एक्स्टाफिस के टीपवसी आरांड से पास कर सकेंगे। इसके लिए आप लोगों को 500 रुप्या का फ्रीडम प्लान करना होगा। टीपवसी का रेजिट्रिशन करते समय आप लोगों को एक्जाम के टेगरी में इंटरेस्टेस्ट सेलेक्ट करना होगा। और एक्जाम में टीपवसी सेलेक्ट करना होगा। अधिक जनकाड़ी के लिए आप अपने CAC के एस्टेट टीम से शंपर कर सकते हैं। दोस्तों मैं बता दू कि जितने CSE भीली हैं उन सभी भीली को ट्रीपल सी एक्जाम पास करना अनिवार्स कर दिया गया है और तो आप इस एक्जाम को पास करके इसके सटिफिकेट को अपने CSE सेंटर पर जरूर लगा दें जाच के समय इसकी मांग की जागे दोस्तों मैं इस CSE सेंटर बंध भी हो जाता है तो इस सटिफिकेट माध्यम से आप किसी और जॉब के लिए अपलाई कर सकते हैं तो कंप्यूटर कोर्स का यह जो टीफास सटिफिकेट है यह बहुत ही बढ़ी है आप जरूर इसे प्राप्त कर लें क्योंकि यह माध्र 500 रुपया में ही प्राप्त कर सकते हैं तो अगर आपको अपलाई करने में कोई दिकत है या टीफास सी एजाम पास करने में कोई दिकत होगा तो आप जरूर कमेंट करेंगे मैं उस प्राप्कूल वीडियो बना दूगा और इसका कोर्स भी लेका आ जाओगा चलिए आशा करता हूँ कि आप को ये वीडिया अच्छा लगा होगा फिर मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहींद जै भारत जै भेले सांथियों